25 परसेंट इंजीनियर की नौकरी जाने वाली है, क्योंकि सऊदी अरब में 25 परसेंट सऊदीजेशन का ऐलान कर दिया गया है। जो लोग भी इस इदारा में इंजीनियर का काम करते हैं, यानी इस इदारे में इंजीनियर है, तो हर हंड्रेड इंजीनियर में, यानी सौ इंजीनियर में 25 इंजीनियर सऊदी के होंगे। टेक्निकल इंजीनियर हो या सिविल इंजीनियर हो या मैकेनिकल इंजीनियर हो, हर लाइन में अब सऊदी काम करेंगे। 25 परसेंट अभी ऐलान किया गया है। जो लोग भी अपने देश में ये सपना सजा के रखते हैं या इसी उम्मीद पे अपना इंजीनियरिंग कंप्लीट करते हैं कि हमारे देश में तो इंजीनियर का नौकरी नहीं मिल पाता है, तो हम सऊदी या बाहर देश में जाकर इंजीनियरिंग करेंगे, क्योंकि वहाँ पे बहुत आसानी से ये नौकरी मिल जाता है और अच्छा खासा सैलरी भी होता है। तो यहाँ के लोग भी अब इस लाइन में घुस चुके हैं। पहले यहाँ पे इंजीनियर नहीं होते थे, यानी इस लाइन में यहाँ के लोग नहीं काम करते थे और जो भी पोस्ट पे बाहर के इंजीनियर काम कर रहे थे, अब यहाँ के इंजीनियर काम करेंगे, क्योंकि यहाँ के लोग भी इस लाइन में घुस चुके हैं। पहले यहाँ के लोग इंजीनियर, डॉक्टर या साइंटिस्ट का पढ़ाई नहीं पढ़ते थे, लेकिन अब यहाँ के लोग भी इस लाइन में पढ़ाई करते हैं और तैयारी करते हैं, ताकि जो बाहर कमा कर लोग ले जाते हैं, यहाँ का पैसा यहीं रह जाएगा। क्योंकि काफ़ी बड़े बड़े सूबों से अजनबियों को निकाला जा रहा है और 2030 तक क्या होता है आप देखते जाइए, क्योंकि यहाँ के लोग ज़्यादा इस लाइन से नहीं पढ़ते थे। जो भी मेन मेन इंजीनियर है या जो भी डॉक्टर है या जो भी साइंटिस्ट है, ये बाहर से हायर करते थे, लेकिन अब यहाँ के लोग भी इस लाइन में घुस चुके हैं और खुद तैयारी करते हैं और इसी वजह से अब यहाँ पे 25 परसेंट सऊदीजेशन का ऐलान कर दिया गया है। यानी 100 इंजीनियर में से कम से कम 25 इंजीनियर यहाँ के रहेंगे और जिस हिसाब से इनका लेवल बढ़ता जाएगा उसी हिसाब से और बढ़ाता जाएगा, क्योंकि 2030 तक यहाँ का जो मिशन है बहुत ज़्यादा अजनबियों का नौकरी यानी चला जाएगा। क्योंकि यहाँ पे जो 2030 का मिशन चल रहा है, 2030 तक अच्छे अच्छे पोस्ट पे जो लोग भी काम कर रहे हैं, बाहर के लोग यहाँ से सैलरी अपने देश कमा कर ले जाते हैं, उन लोगों के लिए मुसीबत आ जाएगी। यानी उन लोगों का धीरे धीरे कम कर दिया जाएगा और काफ़ी ऐसे सुबह से उनको निकाल दिया गया है, हंड्रेड परसेंट सऊदी कर दिया गया है। इसी।